बिस्मिल्लाही रह्मान्याहीम अस्सलाम अलेकों आए हम अब रेसिपी की तरफ चलते हैं आज हम जो आपके साथ रेसिपी शेयक करेंगे वह बहुत चटपड बनने वारी रेसिपी है और मैं इसको अपने स्टाइल में बनाऊंगी वह है ग्रीन राइस अजिए पर खादंगी और मैं इसको बहुत सिंपल टरीके से बनाऊंगी और खाने में यह बहुत ज्यादा टेस्टी होगी तो इसके लिए हमें चाहिए रुप कप हमने चावल लिए और इसको दो कप तर विए बिगो लिया है और थी टेबस्पून घी चाहिए आप इसको आ जिनको मैंने क्यूब्स की शकल में काटके तो दोके रखा हुआ है पानी में डिप हैं ताकि बलैक ना हूँ उसके बाद यह है एक प्याली मटर मैंने वन केजी बॉन वाला चिकन लिया था और उसके रेशे बना लिया है अब यह हडीया कर दिया है और मैंने तो अब यह टोमाटर है दो मीडियम साइज के एक मीडियम साइज का प्याज है और यह देखें पुदीना सबस दनिया और छे से साथ अदद सबस मिर्च इनको मैंने मोटा मोटा काट लिया है क्योंकि मैंने इसे को ग्रैंड करना था आए हम अब बनाने की तरफ चलते हैं और आप मेरा बर्पोर साथ दीजिएगा मेरे ही किचन में चले आए यह मैंने इसके उपर एक कडाही रख ली है और इसके अंदर डालूंगी घी अब हम इसको गरम कर लेंगे हमारा गी गरम हो चुका है अब हम इसमें प्यास डालेंगे और इसको हम ब्रोन करेंगे जब तक यह ब्रोन होता है हम अपने पुदीन ने सबस्दनिया और सबस्मिश को ग्रैन कर लेते हैं है रिए हम इसमें डालें ही अपनी पुदीन डालेंगे समय सबस्दनिया था आप अपनी पसांद से कम स्थाली कर सकते हैं क्योंकि यह जग quiet खेतम diaphragm तो आप मसजी से चिकन डालें तो मेरी फैमिली को यह पसंद है जाओ अब मैं इसमें डालूंगी हाफ काप पानी और इसको अच्छी तरह से ग्रैंड कर लूंगी यह देखिया तोको पीज आपने पीज दो धुर्गा खरण कर लिया है अब हमारा प्राम प्राइस भी थोड़ा से लाइट ब्रॉन होना शुरू हो गया है हमें प्याज इतना ही ब्रॉन चाहिए था हमने कलर्स चावलों का चेंज नहीं करना हमने सिर्फ प्याज का फ्लेवर लेना था अब हम इसमें डालेंगे चिकन जिसके हमने मोटे मोटे रेशे बना रही थे इसके साथ जाएंगे एक कप मटर और इसमें एक कप जाएंगे आलो आप अपने हिसाब से इसकी कॉइंटी को कामिया ज्यादा कर सकते हैं इस तरह दो मिन्ट फ्राई करेंगे प्याज और आईल में हमें फ्राई करते हुए दो मिट हो चुके हैं अब हम इसमें डालेंगे सबस्पेस्ट जो हमने सबस्वीच सबस्दनिया और पदीना से बनाया था वह हम इसमें एड कर देंगे और इसको अच्छी तरह मिक्स कर लें यह बहुत मज़े की बनेंगी और सब घर में बहुत पसंद करेंगे आप एक दफाई से जुरूट ट्राई कीजिए यह देखें जी अब हमने इसको मिक्स कर लिया है हम इसको धाम कर पांच मिंट पकाएंगे ताकि यह अपने पानी में सबजी अच्छी तरह से गाल जाएं इसको पकते हुए पांच मिंट हो चुके हैं और यह देखें मिस्चे ने अपना पानी छोड़ दिया है इस लेवल पर आके हम इसमें नमक एड़ करेंगे हम इसमें नमक इसली थोड़ा एड़ करेंगे क्यूंकि हमने यहनी में भी डाला था अगर कम होगा तो बाद में एड़ कर लेंगे और वन टेब स्पून ही इसमें जाएगी काली मिर्च इसके अलावा हम कोई स्पाइस नहीं डालेंगे और हम इसको चीतरा से मिक्स कर लेंगे कि हम इसमें चिकन क्यूब्स वियरा भी नहीं डालेंगे क्यूंकि हम इसको यखनी में त्यार कर रहे हैं यह नहीं हैं दो पाना से रिमूव बढ़ा जुका है अब आप इसको दो मिट भूनेंगे अब हम इसमें जुआ यह नहीं है जिसमें हम ने चिकन पॉय किया था दो कप चावल में हमने चावल पानी डाला है फोर एंड हाफ कप चुछ इस बार मैंने चावल पहले दो के नहीं रखे थे और अब हम इसको अच्छी तरह से पानी को बॉयल होने देंगे जब पानी बॉयल होगा फिर इसमें हम चावल एड़ करेंगे पानी को बॉयल नहीं आया हम अब इसमें टमाटर डाल रहे हैं हमने इनको बहुत ब्रीक कटा हुआ था ताकि इनका कम्बिनेशन पर इच्छा होगे और इसका फ्लेवर भी चावलों के अंदर तक चला जाए अब हम इसको ढाब कर इसको बॉयल आने देंगे यह देखें पानी को बॉयल आ गया है अब हम इसमें अपने चावल डालेंगे हमने चावल डाल लिये हैं आपको कडाही दिखने में छोटी लाग रही होगी लेकिन डॉंट वड़ी कुछ नहीं होगा देखें कितने अच्छे चावल बनेंगे अब हम इनको ढाब कर पकाएंगे इस लेवल पर आके आप इसको देख लीजिएगा इसमें नमक कम है या नहीं अगर नमक कम हो तो इसमें आप और डाल सकते हैं और इसको ढाब कर पकने के लिए छोड़ देंगे ये देखें इसमें पानी खुश्खोने वाला है और थोड़ा सा पानी रह गया है ये देखें थोड़ा थोड़ा रहा है अब हम इसको धाम कर बीस मिन्ट तक बिल्कुल लो फ्लेम पर दाम लगाएंगे इसका टाइम 20 मिन्ट होते हैं तो हम आपसे मिलते हैं चावलों को दाम लगे हुए बीस मिन्ट हो चुके हैं हम इसको दाम खोलेंगे ये देखें काफी प्यारी सी नाइस सी लुक काई है खाने में देखने में डिलिशियस लग रहे हैं आए हम अब इसको डिशाउट करते हैं हमने चावल को डिशाउट कर लिया है देखें कितने खुबसद लुक काई है कितने प्यारे लग रहे हैं जिस तरह ये देखने में हैं खाने में भी ऐसी लजीज हैं और बहुत मज़े की हैं देखा किस तरह जल्दी जल्दी और बहुत कम इंग्रीडियंट से मैं इसको त्यार कर लिया है मेरी रेस्पी को ट्राइ किया करें और मुझे कमेंट बाक्स में बताया करें कि आपको इसका जल्ट कैसा मिला है अच्छी बनी के थोड़ी सी मिस्टेक्स होगी और आप मुझ लाइक शेयर और सब्सक्राइब करें और बेल एंकर को दबा लें ताकि मेरी नए वीडियो आप तक बहुत जल्द पहुंच सकें वो भी बिल्कुल फ्री और मुझे आप इजाज़त दीजिए अल्ला हाफीज